Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज आप लोगों के साथ येलो कलर में बहुत ही खूबसूरत सा एकदम यूनिक ब्लाउज डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ दोस्तों दिल गले में। तो उम्मीद है हमारा डिज़ाइन आप लोगों को पसंद आएगा और पसंद आएगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे से डिज़ाइन हम लेके आते रहेंगे हर प्रकार के। तो चलिए दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को कितना खूबसूरत हमारा ब्लाउज डिज़ाइन बन के तैयार होगा। तो
तो दोस्तों देखिए साइज़ के हिसाब से अस्तर और कपड़े पे हम कट कर लिए हैं। तो ये देखिए आप लोगों को दिखा देते हैं नाप के। ये है छः इंच चौड़ाई यहाँ की मुड्ढे की और ये देखिए छः इंच पे आर्म होल है। अब हम देखिए गले का तीन इंच पे गले की चौड़ाई कर रहे हैं और अब हम गले गले की गहराई देखिए दस इंच पे लगा रहे हैं निशान। तो गले की गहराई होगी दस इंच पे। तो ये देखिए बना लिए हैं। अब गले का शेप दे देंगे हम, जैसा हमको गला बनाना है दोस्तों वैसा हम शेप दे देंगे गले का। तो गला हमारा रहेगा शेप में दिल गला रहेगा। तो दिल गला बहुत ही सुंदर लगने वाला ब्लाउज डिज़ाइन है, रहता है दोस्तों। तो ये देखिए दिल गले का शेप हम लगा लिए हैं निशान और ये ले लिए हैं बुकरम और बुकरम को खोल के ऐसे फैला दिए हैं। तो ऐसे कर दिए हाथ से, तो जो है चाक जो चलाए हैं वो इस तरफ़ आ गया। तो अब हम इसको लगा लेंगे उसी के ऊपर से निशान। देखिए दोस्तों, तो बुकरम पे भी उसी तरह से बिल्कुल। तो ये लग गया हमारा एक साइड में। अब हम इसको उस साइड से भी लगा लेंगे ऐसे मोड़ के मोड़ के तो दिखता रहता है, झलकता रहता है। तो इस साइड से भी लगा लिए निशान उसी शेप में। तो ये हमारा बन गया। अब हम इसको कट कर लेंगे बुकरम को। तो ये हमारा कट गया बुकरम पे। अब हम इसको यहाँ से कट कर लेंगे अच्छे से, जो कि हमको गले पे लगाना है। तो ये दोस्तों तैयार हो गया कट के दिल गले में। तो अब ले लेंगे कपड़ा, फैब्रिक ले लिए हैं वही वाला येलो कलर वाला जो कि ब्लाउज का है वही फैब्रिक इसका भी ले लिए हैं। तो ये रख दिए हम बुकरम को कपड़े पे और अच्छे से पेस्ट कर लिए इसको। और ये देखिए लगा दिए हैं तीन पिन इसमें, ताकि ये खिसके ना, अच्छे से बना रहे सिलते समय। और ये ज़्यादा फैब्रिक था इधर उधर तो इसको कट कर लेते हैं। अब हम लगा देंगे इसमें सिलाई चारों तरफ से, तो छोटे छोटे से कट लगा दिए हैं ताकि ऐसे मोड़ते समय बुकरम पे अच्छे से मुड़ जाए, उठा ना रहे। तो ये दोस्तों ऐसे बनाते हुए सिलाई लगा देंगे पूरे चारों तरफ से।
तो ये हम लगा रहे हैं सिलाई और सिलाई हमारी लग गई दोस्तों एक साइड में। अब हम दूसरे साइड में भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे, जैसे कि उस साइड में लगाए हैं दोनों साइड में। इस साइड में ऐसे मोड़ेंगे नहीं फैब्रिक को, ऐसे ही लगाते चले जाएंगे सिलाई पूरे गले में, इस साइड में भी अंदर साइड में। तो ये देखिए लग गई इधर भी सिलाई हमारी। अब पिन को हम निकाल देते हैं, जो तीन पिन हम लगाए थे तो उसको निकाल दिए। अब देखिए इसको दो दो फोल्ड में मोड़ लिए हैं, बीच से निशान लगा देंगे। ये देखिए लगा दिए हम निशान इसमें। अब हम ले लेंगे अस्तर और फैब्रिक दोनों। तो अब उसमें ये देखिए तो इसको ले लिए हैं दोनों को बराबर से मिला लेंगे, रख लेंगे बराबर से। अब हम नीचे साइड से सिलाई लगाते चले जाएंगे इसमें अस्तर और फैब्रिक में। तो ये देखिए दोस्तों हम इसमें सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे लग गई एक इस सिलाई। अब हम इसको पलट देंगे अस्तर और कपड़े को। तो ये अस्तर के ऊपर से हम लगा दे रहे हैं सिलाई ताकि ये अच्छे से बैठ जाए। तो ये लग गई हमारी सिलाई अस्तर के ऊपर से भी। अब हम इसको देखिए ऐसे कर लिए, अस्तर वाला भाग ऊपर ले लिए हैं। अब पूरे में सिलाई लगाते चले जाएंगे चारों तरफ से। तो इधर आर्म होल की तरफ भी लग गई, इधर चारों तरफ से पूरे कपड़े में सिलाई लगा देंगे हम बनाते हुए दोनों कपड़े को अच्छे से। एक पिन लगाए थे ताकि खिसके ना, और ये देखिए पिन निकाल दिए हम और लग गई ये सिलाई हमारी चारों तरफ से पूरे में। और ये जो फैब्रिक इधर उधर एक्स्ट्रा है दोस्तों, इसको कट कर दे रहे हैं फैब्रिक को। अब हम इसको बीच पर से मोड़ ले रहे हैं, बीच पर से मोड़ के बना ले रहे हैं अच्छे से। और यहाँ पे जहाँ पे गला बनाना है वहाँ पे थोड़ा सा कट लगा दे रहे हैं ताकि समझ में आए कि यहाँ से हमको बनाना है, गला को बीचों बीच है। तो ये देखिए चौक से भी निशान लगा लिए। अब हम रख देंगे बुकरम से जो भाला भाग जो बना के रखे हैं, तो एक छोटी सी पिन लगा देंगे ताकि ये खिसकी नहीं, एक पिन नीचे एक पिन ऊपर। तो अब हम लगा लेते हैं बुकरम वाला, रख के बुकरम को यहाँ पे गले पे सिलाई देखिए। तो ये पहले अंदर की तरफ से लगा रहे हैं दोस्तों। और ये हमारे लग गई सिलाई एक तरफ से। अब हम पिन को निकाल दे रहे हैं। अब हम गले में कटिंग कर लेते हैं गले की। तो ये दोस्तों गला हमारा कट गया। अब हम छोटे छोटे से चारों तरफ से कट लगा देंगे ताकि इसको पलटेंगे बुकरम को अंदर तरफ, अंदर की तरफ, तो अच्छे से गला हमारा बैठ जाए। तो ये हम इसको पलट दे रहे हैं अंदर की तरफ बुकरम को अच्छे से बनाते हुए इसको पलट देंगे।
ये हम अंदर की तरफ़ पलट दे, पलट दिए हैं चारों तरफ़ से। अब हम इस अच्छे से बना के अब हम इसमें लगा देते हैं सिलाई गले में एक बार फिर से पूरी चारों तरफ़ से, ताकि ये एकदम परफेक्ट गला बैठ जाए हमारा। तो ये देखिए बनाते हुए अच्छे से कपड़े और अस्तर को दोनों चीज़, दोनों को अच्छे से बना सिलाई लगाएँगे ताकि फिनिशिंग अच्छे से आए। तो ये देखिए सिलाई हमारी लग गई है पूरे गले में अच्छे से। अब हम धागे को कट कर देते हैं। तो ये देखिए गले का शेप कितना सुंदर लग रहा है। तो ये तैयार हो गया। अब हम बनाएँगे डिज़ाइन इसमें। तो ये ले लिए हैं फैब्रिक हम इतना बड़ा। तो अभी हम दिखा देते हैं इसको नाप के। देखिए तीन इंच इसकी चौड़ाई है। अब हम इसको मोड़ के सिलाई लगा देंगे इसमें। मोड़ के सिलाई लगाते चले जाएँगे पूरे कपड़े में लास्ट तक। ये दोस्तों लग गई हमारी सिलाई लास्ट तक। अब हम धागे को कट कर देते हैं और हम इसको देखिए पलटेंगे। इसको जो बनाए हैं पट्टी हम, तो इसको एक कोई नुकीली चीज़ लेके, जैसे कि कोई भी चीज़ सुई हो गई बड़ी सी या तो पेन हो गए, तो हम पेन ही से पलट ले रहे हैं। कोई भी चीज़ लेके आप आसानी से पलट सकते हैं क्योंकि ये चौड़ी पट्टी है ना, तो किसी भी चीज़ से पलट जाएगी ये दोस्तों। तो अभी हमारा ये देखिए पलट गया एकदम आसानी से ये पट्टी हमारी। अब हम इसको अच्छे से बना लेते हैं पूरा। ये पट्टी हमारी पलट के तैयार है एकदम अच्छे से। तो अब हम ले लिए ये ब्लाउज जो तैयार किए हैं। तो अभी हम इसमें लगाएँगे लेस। तो लेस ले लिए हैं गोल्डन और ब्लैक कलर का लेस है, बहुत ही खूबसूरत सा लेस है हमारा ये गोल्डन और ब्लैक में। तो अब हम पूरे गले में लगा लेंगे लेस। और यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे दिल गले का शेप है, तो लेस लगाते समय दोस्तों। तो अब हम देखिए पूरे गले में लेस हमारा लगने वाला है। तो अभी देखिए ये लग गया हमारा लेस और लेस को हम कट कर दे रहे हैं और धागे को भी कट कर दिए। अब हम उसी तरह से ये देखिए दूसरी तरफ भी लगाएंगे। तो ये दूसरी तरफ भी हमारा लग गया लेस। अब हम बनाएंगे इसमें डिज़ाइन इसे बीचों बीच से। तो ये जो पट्टी तैयार करके रखे थे उसी से बनाएंगे डिज़ाइन। तो ये देखिए कैसे हम बना रहे हैं डिज़ाइन दोस्तों। चुन्नट चुन्नट दे दे के, एक चुन्नट इस इस तरफ से, एक चुन्नट उस तरफ से, ऐसे चुन्नट दे के ये डिज़ाइन बनेगी। बीचों बीच मशीन धागा चलेगा इसमें, चुन्नट देते चले जाएंगे ऐसे। ये देखिए एक तरफ इस तरफ से उठा रहे हैं, एक तरफ नीचे तरफ उठा रहे हैं, तो ये बनता चला जाएगा। ऐसे ही हम पूरे गले में इसको बना लेंगे कपड़े को।
तो ये दोस्तों हमारा बन के तैयार है। अब हम इसमें डिज़ाइन को मोती लगाएंगे इसमें डिज़ाइन में। तो हाथ से सुई धागा से इसमें तो ऐसे हम सुई धागा ले लिए हैं और देखिए यहाँ पे बीच में पकड़ते हुए दोनों पार्ट को, इधर के पार्ट को भी, उधर के पार्ट को भी सिलाई लगाते चले जाएंगे और एक एक मोती लगे, लगाते चले जाएंगे। तो बहुत ही सुंदर सा हमारा डिज़ाइन बन के तैयार होगा। ये देखिए ब्लैक कलर की मोती लिए हैं और हर जो दिए हैं चुन्नट ना, उस हर चुन्नट पे ऐसे ऐसे हम बनाते चले जाएंगे। देखिए आप लोग पास से दिखा रहे हैं इसलिए कितना आसानी से बहुत ही बन जाता है डिज़ाइन और सुंदर भी बहुत लगता है ये। तो सभी में ऐसे ही दोस्तों हम बना लेंगे। देखिए बहुत अच्छे से हमारा डिज़ाइन बन रहा है दोस्तों, ये देखिए आप लोग। और ये देखिए आप पूरे गले में ऐसे ही बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आप लोगों को। तो देखिए पूरे गले में हमारा ऐसे ही बन गया, ब्लैक मोती लगा दिए और डिज़ाइन बना दिए। देखिए कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। अब हम ले लिए हैं ये देखिए यहाँ पे इतना बड़ा सा फैब्रिक और इसमें ऐसे ऐसे करके ऐसे करके देखिए हम ये वाला डिज़ाइन बना रहे हैं दोस्तों। ये और ये दूसरा वाला फैब्रिक ले लिए, ऐसे उसमें भी ऐसे देखिए ऐसे हाथ से बना के ऐसे बना देंगे तो ये बहुत ही सुंदर सा बन के तैयार होगा। तो ये देखिए दो हम बना के आप लोगों को दिखा दिए। अब हम धागे को कट कर दे रहे हैं और इधर एक्स्ट्रा फैब्रिक जो नीचे है उसको कट कर दिए। अब हम ब्लाउज ले लिए हैं और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम लगाएंगे इसको जो ये बना के रखे हैं डिज़ाइन को। तो तीन डिज़ाइन हम यहाँ पे लगाएंगे तो बहुत ही सुंदर सा लुक देगा ये। तीन डिज़ाइन ले लिए हैं देखिए। अब हम इस पे सिलाई लगा देंगे बनाते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ खूब अच्छे से सिलाई लगाते चले जाएंगे। ये दोस्तों लग गई सिलाई और ये हमारा डिज़ाइन यहाँ पे लग गया और धागे वागे के हम कट कर दे रहे हैं जो। और ये देखिए और हम इसमें ले लिए हैं डिज़ाइन को। अब हम यह और उसके ऊपर साइड में भी लगाएंगे। तो ये देखिए दो हम ले लिए यहाँ पे और अब हम इसको हाथ से लगा दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे मशीन से नहीं बनेगा सिलाई लगाते। तो यहाँ पे हाथ से ही हम सुई से सुई लेके सुई से लगा देते हैं सिलाई दोनों डिज़ाइन में यहाँ पे। तो देखिए लगा दिए हम डिज़ाइन को, कितना सुंदर लग रहा है यह हमारा डिज़ाइन लग गया। तो अब हम यहाँ पे दोनों तरफ प्लेट डाल दे रहे हैं। तो एक साइड में हमारा प्लेट डल गया, अब दूसरी साइड में भी ऐसे ही प्लेट डाल देते हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड में भी प्लेट हमारा डल गया दोस्तों। अब हम नीचे साइड में जो सबसे ला नीचे लगा देते हैं वही वाला लेस। तो ये लेस येलो कलर में बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये देखिए लग गया लेस हमारा नीचे साइड में भी।
अब हम यहाँ पे छोटी छोटी सी लटकन लगाएंगे दो इसी फैब्रिक की बना के। तो ये देखिए यहाँ पे डोरी ले लिए हैं छोटी सी और ये वाला ले लिए हैं फैब्रिक और अब हम छोटी सी लटकन बनाएंगे। तो ये हमारी लटकन एक बन गई। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिए, इसको हम पलट देंगे अंदर की तरफ। तो छोटी सी लटकन खूबसूरत हमारी बन के तैयार है। ये हम पलट दिए इसको। ऐसी दूसरी भी बना लेंगे, जैसे उसको बनाए हैं तो इसको इस साइड से बनाएंगे, उस साइड से उसको बनाए हैं, इस साइड से इसको बना लेंगे। तो ये देखिए लगा दिए सिलाई हम इसमें और ये कट कर दिए धागा और फैब्रिक, इसको भी पलट दिए हैं। और यहाँ पे देखिए लगाएंगे हम इसको लटकन। तो ये एक बटन ले लिए हैं, इस बटन को पहले लगा देते हैं। बटन हाथ से ही लगाना पड़ता है दोस्तों। तो ये देखिए बटन लगा दिए और यहाँ पे इस लटकन को हम ऐसे लगा के एक छोटी करेंगे, एक थोड़ा सा छोटी, बड़ी ज़्यादा नहीं। अब हम इसमें सिलाई लगा देंगे लटकन में। और यहाँ ऊपर साइड जो डिज़ाइन बनाए हैं वहाँ पे भी ब्लैक कलर की जो मोती पूरे गले में लगाए हैं वही मोती यहाँ पे भी डिज़ाइन में लगा देंगे। तो ये दोस्तों डिज़ाइन हमारा बन के तैयार है। आप लोग हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।